So hello and welcome दोस्तों, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Defence Point पर। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे कि Indian Air Force Group C civilian post के लिए जो है Application Form आपको किस प्रकार से भरना है। और इसके अलावा जो है काफ़ी लोगों का नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट आ रहा था कि सर ये वैकेंसी जो है वो बिल्कुल फेक है। तो कंप्लीट डिटेल्स के बारे में इस वीडियो में हम बात करेंगे। तो वीडियो जो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और स्पेशल आप लोगों के लिए होने वाला है, तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर से देखिएगा। लेकिन इससे पहले कि हम वीडियो शुरू करें, मैं आप लोगों को बोलना चाहूँगा कि अगर आप लोग चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आप लोगों को हमारे द्वारा दिए जाने वाले सभी लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहें। तो चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं कि ये वैकेंसी रियल है या फिर फेक है, ठीक है। तो मैं आप लोगों को बता दूं कि ये वैकेंसी जो है वो हंड्रेड परसेंट रियल है। इसके लिए आप प्रूफ देख सकते हो। अगर आप लोग एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ देखते होंगे तो आप लोगों ने देखा होगा कि उसमें जो है ये नोटिफिकेशन आ चुका है, ठीक है। तो आप लोग भी जो है रोजगार समाचार को चेक कर सकते हैं, उसमें आपको जो है इसका नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा काफ़ी बड़ी साइट्स है जैसे कि आपके जोबरियाँ हो गई और इसके अलावा काफ़ी बड़े यूट्यूबर्स हो गए, उन्होंने भी जो है इसके ऊपर वीडियोस बनाए हैं, ठीक है। तो ये वैकेंसी जो है बिल्कुल फेक नहीं है, ये एकदम ओरिजिनल वैकेंसी है, रियल। इसका जो है आप लोगों को ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ चुका है और एक दो दिन में जो है आपको साइटों पर भी देखने को मिल जाएगा, ठीक है। चलिए अब बात कर लेते हैं कि आपका जो है Application Form किस प्रकार से आपको भरना है। देखिए Application Form जो है आपको बिल्कुल सावधानी से भरना है, इसमें कोई भी किसी भी प्रकार की जो गलती है वो आप लोग बिल्कुल भी मत करिएगा, क्योंकि अगर आप लोग कोई भी छोटी मोटी गलती करते हैं तो आपका एडमिट कार्ड जो है नहीं आएगा, ठीक है। फिर आप लोग बोलते हैं कि सर एडमिट कार्ड नहीं आया तो मैं क्या करूं, ठीक है। तो ये चीज़ें गलती आप लोगों की हो जाती है। आप जो है फॉर्म को बिल्कुल केयरफुली भरें ताकि आपका जो है एडमिट कार्ड आए, ठीक है। चलिए अब बात कर लेते हैं कि आप जो है इसके लिए कब से कब तक आवेदन कर पाएंगे, ठीक है। तो देखिए पेपर आपको जो है ऑफलाइन भरना है फॉर्म, ठीक है, और तीन अप्रैल से, ठीक है, तीन अप्रैल से जो है आप लेकर के इसको भर सकते हैं दो मई तक, ठीक है। दो मई तक जो है ये आप भर सकते हैं, ठीक है। चलिए ये बात हो गई कब से कब तक भर सकते हैं। अब बात करते हैं कि Application Form कैसे भरना है, ठीक है। तो मैं आप लोगों को बता देता हूँ स्टेप बाय स्टेप कि आपको जो है Application Form कैसे भरना है। तो चलिए दिखाता हूँ सबसे पहले Application Form. तो देखिए आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे Application Form मैंने आपको यहाँ पर दिखाया है, जहाँ पर लिखा हुआ है परफॉर्मा फॉर एप्लीकेशन, ठीक है। इसको आप लोगों को जो है प्रिंट करवाना है ए फोर साइज़ में, और प्रिंट जो है इसका मैंने आप लोगों को हमारे Telegram चैनल पर भी प्रोवाइड करवा दिया है, जो कि ए फोर साइज़ में बनाया हुआ है, ठीक है। तो आप लोग जो है उसको प्रिंट करवा सकते हैं और उसको जो है प्रिंट करवा के Application Form को फिल कर सकते हैं। तो चलिए स्टेप बाय स्टेप मैं आपको गाइड करता हूं कि किस प्रकार से जो है आपको Application Form. तो देखिए ऊपर आपको यहाँ पर दिया गया है application for the post of, यानी कि आप जिस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं उस पोस्ट का आपको नाम यहाँ पर लिखना है। जैसे कि अगर एग्जाम्पल के तौर पर मैं आपको बताऊँ तो देखिए, तो जैसे कि यहाँ पर आपको यहाँ पे कोई पोस्ट समझ लीजिए कि आपको एक पोस्ट के लिए अप्लाई करना है, समझ लीजिए साउथर्न एयर कमांड में जो है आपको एक पोस्ट के लिए अप्लाई करना है, वो है आपके मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए, ठीक है। अगर आपको मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए अप्लाई करना है साउथर्न एयर कमांड में तो आप लिखेंगे application for the post of मल्टीटास्किंग स्टाफ, आप वहाँ से पूरा नाम लिखेंगे यहाँ पर, ठीक है। आप जो है पोस्ट का पूरा नाम लिखेंगे और उसके अलावा, ठीक है, बोला गया है इन, ठीक है, यानी कि कौन सी यूनिट में आप भर रहे हैं। तो देखिए यूनिट का नाम जो है आप यहाँ से देखेंगे ऊपर जो आपको यूनिट का नाम दिया हुआ है, ठीक है। जैसे कि मैं अगर आपको बताऊं तो देखिए आपको जो है साउथर्न एयर कमांड में जो है अगर मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए फॉर्म फिल करना है तो आप लिखेंगे application for the post of multitasking staff in Southern Air Command, ठीक है, ये आप वहाँ पर लिखेंगे, ठीक है। जिस यूनिट में आपको फिल करना है फॉर्म उस यूनिट का आप जो है नाम लिखेंगे और आप लोग चेक कर लेंगे कि आपको जो है कौन सी पोस्ट से फॉर्म भरना है और कौन सी यूनिट में भरना है। आप जिस यूनिट में चाहें उस यूनिट में भर सकते हो, ऐसी कोई बाउंडेशन नहीं है कि आप जो है एक ही यूनिट में फॉर्म भर सकते हो, ठीक है। चलिए ये बात क्लियर हो गई। अब आते हैं दूसरे पॉइंट पे। तो देखिए Application Form का दूसरा पॉइंट क्या है, तो देखिए पॉइंट आपको दिया हुआ है यहाँ पर पोस्ट अप्लाइड फॉर, ठीक है। तो देखिए पहला पॉइंट जिसमें बोला गया है पोस्ट अप्लाइड फॉर, आपको फिर से यहाँ पर लिखना है कि आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो, ठीक है। तो जैसे कि अगर आप एमटीएस के लिए अप्लाई कर रहे हो तो एमटीएस लिखेंगे, स्टेनोग्राफर के लिए अप्लाई कर रहे हो तो स्टेनोग्राफर लिखेंगे, एलडीसी के लिए अप्लाई कर रहे हो तो एलडीसी लिखेंगे, ठीक है। उसके बाद दो नंबर पॉइंट आता है जिसमें आपको बताना है नेम ऑफ कैंडिडेट, यानी कि आपको अपना नाम लिखना है ब्लॉक लेटर में, यानी कि कैपिटल लेटर्स में जो है आपको पूरा नाम अपना लिखना है और आप नाम जो है वही लिखेंगे जो कि आपके टेंथ की मार्कशीट में है, ठीक है। बिल्कुल सही स्पेलिंग होनी चाहिए, गलत आप लोग नहीं लिखेंगे वरना आपका एडमिट कार्ड नहीं आएगा। तीसरा पॉइंट दिया गया है फादर्स नेम, यानी कि आप अपने पिताजी का नाम लिखेंगे, वो भी टेंथ की मार्कशीट के अकॉर्डिंग, ठीक है। इसमें भी आप गलती बिल्कुल भी नहीं करेंगे। चौथा पॉइंट है डेट ऑफ बर्थ का, तो आप जो अपनी यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ डालेंगे, ठीक है। और डेट ऑफ बर्थ डालने का तरीका क्या होता है, देखिए अगर आपकी समझ लीजिए कि तीन जनवरी तीन जनवरी उन्नीस सौ निन्यानवे अगर डेट ऑफ बर्थ है तो आप इस प्रकार से जो है यहाँ पर लिखेंगे, ठीक है। ये जो है डेट ऑफ बर्थ डालने का सही तरीका होता है। चलिए उसके अलावा जो है आपको डेट ऑफ बर्थ की फ़ोटोकॉपी जो है यहाँ पर सर्टिफिकेट जो है अपलोड करना है, यानी कि आपको जो है उसकी एक फ़ोटोकॉपी अटैच करनी है साथ में, ठीक है। फ़ोटोकॉपी अगर आपके पास में बर्थ सर्टिफिकेट की नहीं है तो आप जो है अपनी टेंथ की मार्कशीट जो कि प्रूफ होती है डेट ऑफ बर्थ का, आप वो भी अटैच कर सकते हो, ठीक है। उसमें आपको सेल्फ सिग्नेचर करके जो है अटैच करना है Application Form के साथ में। चलिए पाँच नंबर पॉइंट जो कि बोला गया है age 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 on the last date, यानी कि लास्ट डेट के दिन जो है आपकी एज क्या है, ठीक है। तो आप जो है इजीली गूगल में जा करके एज कैलकुलेटर सर्च करेंगे और उसमें जो है आपको जो भी एज दिखेगी, ठीक है, यानी कि आपको जो है इसकी लास्ट डेट क्या है, तो लास्ट डेट जो है दो मई, ठीक है। तो आपको जो है दो मई के अकॉर्डिंग जो है यहाँ पर फिल करनी है अपनी डेट की, आपको जो है दो मई को जो है आप कितने साल के हो जाएंगे, ये चीज़ जो है आपको यहाँ पर चेक करनी है। जैसे कि अगर समझ लीजिए मैं एग्जाम्पल दूँ तो कोई बच्चा जो है वो बीस साल नौ महीने और तेरह दिन को जो है हो जाएगा दो मई को, ठीक है। तो ये जो है आपको यहाँ पे फिल करना है दो मई के अकॉर्डिंग, ठीक है। चलिए ये बात क्लियर हो गई।
उसके बाद में देखिए एड्रेस फॉर कॉरस्पॉन्डेंस, यानी कि आप जिस समय अभी हैं, यानी कि वर्तमान पता जो है आपका वो वो यहाँ पर डालेंगे। House number, post office, district, state, pin code और ये चीज़ें आप जो है फिल करेंगे। और उसके बाद में अगर आप लोगों का वही परमानेंट पता है तो आप लोग जो है उसको फिल करेंगे, ठीक है। चलिए ये चीज़ समझ आ गई। उसके बाद में जो है यहाँ पर पॉइंट क्या दिया है, आपको जो अपनी कास्ट सिलेक्ट करनी है कि आप कौन सी कास्ट से बिलोंग करते हैं। अगर आप जनरल से हैं तो जनरल पे टिक करेंगे, ओबीसी पे से हैं तो ओबीसी पे टिक करेंगे, एससी एसटी से बिलोंग करते हैं तो उस पर टिक करेंगे, ठीक है। और इसके अलावा आपको जो है यहाँ पर सर्टिफिकेट भी अटैच करना होगा अगर आप एससी एसटी या फिर ओबीसी से बिलोंग करते हैं तो। और आपका सर्टिफिकेट जो है वो वैलिड होना चाहिए, ऐसा नहीं है कि आप जो है एक्सपायर्ड सर्टिफिकेट जो है यहाँ पर अटैच कर दें, क्योंकि अगर आप एक्सपायर्ड सर्टिफिकेट अटैच करेंगे तो आप आपका जो एडमिट कार्ड है वो नहीं आएगा, ठीक है। चलिए ये पॉइंट क्लियर हो गया। अब बात आती है एजुकेशन क्वालिफिकेशन की। आप जिस पोस्ट के लिए भी अप्लाई कर रहे हैं सबसे पहले आप उसकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन चेक करें कि उसमें क्या क्या चीज़ें मांगी गई है। अगर आप उसके लिए सूटेबल हैं तभी आप उसके लिए अप्लाई करें और उसके लिए जो है आपके एजुकेशन क्वालिफिकेशन में जो भी क्वालिफिकेशन मांगी गई है आप जो है उसको यहाँ पर फिल करें। जैसे कि किसी में जो है टेंथ मांगी गई है तो आप वहाँ पे मैट्रिक्स फिल करेंगे और अगर आप लोगों की जो भी हाईएस्ट एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो आप यहाँ पे फिल कर सकते हो, ठीक है। और इसके अलावा जो है आपको सारे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के सर्टिफिकेट जो है यहाँ पे सेल्फ अटेस्ट करके यहाँ पे साथ में भेजने होंगे। मैं आप लोगों को डॉक्यूमेंट्स भी साथ साथ बताते हुए चल रहा हूँ कि आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट जो है वहाँ पर साथ में भेजने हैं, तो आप फिर से समझ लीजिए, मैं आपको नीचे और बता दूंगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट दिया गया है एनी अदर एक्सपीरियंस और क्वालिफिकेशन, ठीक है। यानी आपके पास अगर कोई एक्सपीरियंस है उस पोस्ट के रिगार्डिंग या फिर कोई क्वालिफिकेशन है तो आप जो है उसको अटैच कर सकते हो। चलिए ठीक है। उसके बाद में पॉइंट आता है ग्यारह नंबर, तो उसमें जो है आपसे कैटेगरी पूछी गई है कि आप कौन सी कैटेगरी से बिलोंग करते हो, तो आप जो है यहाँ पर फिल कर सकते हो कि आप जनरल से हैं तो जनरल पे टिक करेंगे, ओबीसी से हैं तो ओबीसी पे, एससी एसटी से बिलोंग करते हैं तो एससी एससी एसटी पे। और अगर आप जनरल की ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आप जो है ईडब्ल्यूएस फिल करेंगे और उसका भी जो है आपके पास में सर्टिफिकेट होना चाहिए, यानी कि प्रूफ जो है आपके पास में होना चाहिए जो कि आपको अटैच करना है। चलिए उसके बाद में पॉइंट आता है टेक्निकल ट्रेनिंग और एक्सपीरियंस का। तो अगर आप लोगों ने कोई टेक्निकल ट्रेनिंग कर रखी है या फिर आपके पास में कोई एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है तो आप जो उसको अटैच करेंगे और आप जो है यहाँ पर लिखेंगे, ठीक है। चलिए उसके बाद में बात आती है डोमिसाइल सर्टिफिकेट की। डोमिसाइल जो है मूल निवास को कहा जाता है। आपके पास में मूल निवास प्रमाण पत्र होना चाहिए। अगर आपके पास में नहीं है तो वो ज़्यादा से ज़्यादा आठ दस दिन में बन जाता है। आप अपने एसडीओ या फिर एसडीएम के द्वारा बनवा सकते हैं, ठीक है। चलिए ये बात हो गई। उसके बाद में पॉइंट आता है फोर्टीन नंबर, ठीक है। तो देखिए चौदह नंबर पॉइंट में यहाँ पे बोला गया है कि आप जो है किसी रोजगार कार्यालय के अंतर्गत रजिस्टर्ड हैं या फिर नहीं। अगर आप किसी में रजिस्टर्ड हैं तो यस पे टिक करेंगे, अगर आप नहीं हैं तो नो पे टिक करेंगे, ठीक है। चलिए ये बात हो गई। उसके बाद में जो है आपको यहाँ पर अपना सिग्नेचर करना है।
सिग्नेचर ऑफ कैंडिडेट में जो है आपको अपना यहाँ पर सिग्नेचर करना है और वही सिग्नेचर करना है जो कि आप सेल्फ अटेस्ट करते टाइम अदर डॉक्यूमेंट्स में करेंगे, ठीक है। चलिए इसके बाद में जो है आपको यहाँ पर डेट डाल देनी है जिस डेट को आप यहाँ पे Application Form Fill कर रहे हैं, ठीक है। और सबसे ऊपर जो है आपको यहाँ पे अपनी फोटोग्राफ अटेस्ट करके चिपकानी है, ठीक है। यानी कि आपको जो है सेल्फ अटेस्ट करनी है फोटोग्राफ को और उसके बाद में चिपकाना है। चलिए नीचे मैं आपको बताऊं तो देखिए एक्नॉलेजमेंट कार्ड में जो है आपको फिर से पोस्ट का नाम लिखना है कि आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं। उसके बाद में जो है आपको अपना नाम और अपने पापा का नाम लिखना है और उसके बाद में जो है आपका कॉरस्पॉन्डेंस एड्रेस लिखना होगा, ठीक है। चलिए और चार और पाँच नंबर पॉइंट में जो है आप लोग कुछ भी नहीं लिखेंगे, ये जो है इंडियन एयरफोर्स के लिए है। जब वो आपको एडमिट कार्ड भेजेंगे तो वो लोग इसको फिल करके भेजेंगे। और आपको जो है सिग्नेचर ऑफ कंट्रोलिंग ऑफिसर में भी जो है कुछ भी नहीं करना है, यहाँ पे आपको कुछ भी लिख के नहीं करना है, ठीक है। और इसके अलावा जो है आपको यहाँ पर भी एक Application Form में फ़ोटो चिपकानी है, यानी कि Application Form पर दो फोटो आप लोगों को कुल चिपकानी है। चलिए ये बातें हो गई। I hope आपकी आपको जो है ये बातें समझ आ गई होगी कि Application Form किस प्रकार से भरना है। चलिए अब देख लेते हैं फिर से कि आपको जो है कौन-कौन से डॉक्यूमेंट जो है चाहिए होंगे, यानी कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट जो है साथ में यहाँ पे भेजने। तो चलिए फिर से मैं आपको बता देता हूँ कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स जो है जो कि आपको Application Form के साथ में भेजने होंगे। तो आप लोग ए नंबर पॉइंट आप यहाँ पे देख सकते हो कि all documents in support of educational qualification, यानी कि आपकी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है उसके सारे डॉक्यूमेंट्स की फोटोकॉपी, उसके अलावा एज का प्रूफ यानी कि आप जो है बर्थ ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट या फिर अपनी क्लास टेंथ की मार्कशीट की कॉपी जो है अटैच कर सकते हो। इसके अलावा अगर आपके पास कोई टेक्निकल क्वालिफिकेशन है तो आप जो है उसको भी अटैच करेंगे साथ में। अगर आप फिजिकली हैंडीकैप्ड हैं तो आपको जो है डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट भी जो है साथ में अटैच करना होगा। और उसके अलावा अगर आपके पास में कोई एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है तो आप जो है उसको भी अटैच कर सकते हो। इसके अलावा कुछ मैंडेटरी चीज़ें हैं जैसे कि कास्ट सर्टिफिकेट हो गया, डोमिसाइल सर्टिफिकेट हो गया, आधार कार्ड हो गया, ये चीज़ें जो आपको भेजनी ही भेजनी है, ठीक है। चलिए I hope आप लोगों को डॉक्यूमेंट से रिलेटेड सारे डाउट्स दूर हो गए होंगे कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट जो है आपको साथ में भेजने होंगे। चलिए अब बात करते हैं कि कौन से एड्रेस पर आप भेजेंगे और किस प्रकार से भेजेंगे। तो देखिए आपको जो है दो लिफाफे लेने हैं, जिसमें एक लिफाफे पर जो है आपको दस रुपये की टिकट लगा के जो है Application Form के साथ में उसको अटैच करके भेजना होगा और दूसरे लिफाफे पर जो है आपको ये सारी चीज़ें जो है डाल करके उसमें भेजनी होगी, ठीक है। अब चलिए बात कर लेते हैं कि आप जो है कौन से एड्रेस पर इसको भेजेंगे। तो देखिए अगर मैं आपको बताऊं एक एग्जाम्पल के तौर पर, तो देखिए समझ लीजिए आपको जो है साउथर्न ईस्ट एयर कमांड में जो है आपको यूनिट में Form Fill किया है आपने, समझ लीजिए हाउस कीपिंग स्टाफ के लिए, ठीक है। तो देखिए आपको जो है इस एड्रेस पे ये जो है लिफाफा भेजना है, यानी कि Application Form जो है इस एड्रेस पे भेजना है। ये देखिए आप यहाँ पे देख सकते होंगे पोस्टल एड्रेस, और इतनी सी चीज़ तो आप लोग भी समझ सकते हैं, ठीक है। तो देखिए आपको जिस भी कमांड में, ठीक है, जिस भी यूनिट में जो है आपको Form Fill करना है जिस पोस्ट के लिए, आप उसके सामने दिया गया पोस्टल एड्रेस जो है उसी पे जो है Application Form को सेंड करेंगे, ठीक है। चलिए I hope आप लोगों को ये सारी चीज़ें जो है समझ आ गई होंगी और आप लोगों के कोई भी डाउट्स नहीं रहे होंगे। अगर फिर भी आप लोगों का कोई डाउट है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट के माध्यम से मुझे पूछ सकते हैं, मैं आप लोगों को तुरंत रिप्लाई देने की कोशिश करूँगा। और हाँ दोस्तों, मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा परीक्षा एप्लीकेशन के बारे में। अगर आप लोग नेवी, एयरफोर्स और कोस्ट गार्ड इनमें से किसी भी एग्जाम के लिए यदि प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप जो है परीक्षा एप्लीकेशन को प्रीफर कर सकते हैं। उसमें जो है आप लोगों को सिलेबस और Paper Pattern के अकॉर्डिंग मॉक टेस्ट देखने को मिल जाएंगे। और परीक्षा एप्लीकेशन डाउनलोड करने के बाद जो है आप लोग हमारा कूपन कोड SELECTION50 use करना बिल्कुल भी ना भूलें, जिससे कि आप लोगों को अच्छा खासा डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा। Pariksha App की लिंक जो है आपको वीडियो के description में दी गई है, आप वहाँ से भी उसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।